Hello friend, welcome to channel knowledge of pharmacy. तो pharmacognosy जो कि डी फार्म फर्स्ट ईयर का सब्जेक्ट है, काफ़ी टफ है और लोग इसमें सोचते हैं कि हम कैसे ड्रगों को याद करें। ठीक, मेन इसमें प्रॉब्लम क्या आती है, सब लोग सोचते हैं कि इसमें हम कैसे पास आउट होंगे। तो आज हम इसमें जीआईटी पढ़ते हैं। ठीक, जीआईटी पढ़ते हैं जो कि carminative and GIT regulator. इसमें जो है ड्रग जो है काफ़ी सारे ड्रग हैं, तो हमने ऐसा किया है कि अगर ये जो है आप पूरा पढ़ लेते हैं, ठीक है, तो आराम से पास आउट हो सकते हैं। इसमें मैंने ट्रिक जो है, इसमें क्या है, प्लांट नेम, सिनोनिम और बायोलॉजिकल सोर्स, सोर्स, फैमिली और केमिकल कॉन्स्टिट्यूंट और यूज को हमने जो है मेंशन कर दिया है। और यही ट्रिक है याद करने की और पास आउट भी होने की। ठीक, तो सबसे पहले हम carminative and GIT regulator के बारे में देखते हैं। तो ये क्या होते हैं? It is a soothing, soothing medicament. ठीक, ये जो है soothing medicament act by relieving pain. ये क्या कहते हैं, ये वो मेडिकामेंट होते हैं जो कि पेन को रिलीव करते हैं। किसके पेन को? स्टमक के पेन को और गैस को। ठीक, स्टमक एंड इंटेस्टाइन, ओ क्या कहते हैं, intestine and expel fluid and gas the GIT increasing peristalsis. Peristalsis क्या होता है, जो पेट फूल जाता है, ठीक, और गैस को जो है ये इंक्रीज करते हैं यानी घटाते हैं। ठीक, तो इसमें हम ड्रग देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे प्लांट नेम। प्लांट नेम में क्या है, आप यही देखते जाइए। अम्बेलीफेरिस फ्रूट। अम्बेलीफेरिस फ्रूट क्या होते हैं, इनको अभयचर फ्रूट फल कहते हैं, ठीक है, हिंदी में। तो इनका जो है बायोलॉजिकल, पहले सेनानी में इसमें कुछ नहीं लिखना है, मैंने डैश कर दिया है। बायोलॉजिकल सोर्स और फैमिली देखते हैं। तो बायोलॉजिकल सोर्स में आप क्या देखेंगे, they are dried from the syncocarpous ovary of fruit. क्या ये ड्राइड होती है यानी प्राप्त होती है, ये क्या है, तो प्राप्त की जाती है फ्रूट से, यानी ओवरी यानी अंडाशय के फ्रूट, क्या कहते हैं, फ्रूट से। ठीक, तो उससे ये प्राप्त की जाती है। और केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट भी डॉट डॉट आप लिख सकते हैं। ठीक, और यूज में हम देखेंगे वोलाटाइल ऑयल। वोलाटाइल ऑयल क्या होते हैं, वोलाटाइल जो वाष्पित, वाष्पित तेल और फिक्स्ड ऑयल, इसमें दोनों प्रेजेंट होते हैं। और ये ग्रेन्स यानी ये अनाज के रूप में भी उपयोग किए जाते हैं। ठीक, कोरिएंडर, आपने धनिया, धनिया सब लोगों ने देखा होगा, और या फिर इसके जो मसाले में ये खास करके यूज होती है। तो इसका जो सेनानिम है, इसके समानार्थी दूसरा नाम कोरिएंडर, कोरिएंड्रम और कोरिएंड्रम फ्रूट। देखिए कोरिलेट करके अगर आप पढ़ेंगे तो पढ़ते हैं तो आपको बहुत ही आसानी होगी। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, इन सब की फैमिली हमने ए, एक ही है, अम, अम, अम्बेली फेरिस। तो और ये जो है जैसे कोरिएंड्रम है और इसमें फ्रूट लगा देंगे, ठीक। तो they are dry from dry ripe fruit of Coriandrum sativum Lenin. क्या है ये, कहाँ से प्राप्त होती है? Dried from dry ripe fruit, यानी सूखे जो हैं रोप से या सूखे फ्रूट से, ठीक। फ्रूट मतलब फल से ये प्राप्त होती है। इसकी फैमिली क्या है, फैमिली में आप वही लिख सकते हैं। तो आपको आसान रहेगा कि सबकी फैमिली जो है यहाँ तक सेम है, तो फैमिली इसकी वही सेम है। केमिकल कॉन्स्टिट्यूट की बात करते हैं तो इसमें जीरो पॉइंट थ्री परसेंट जो हैं टू वन परसेंट वोलाटाइल्स ऑयल होते हैं, ठीक, वोलाटाइल्स ऑयल होते हैं। थर्टीन परसेंट जो है फिक्स ऑयल होते हैं और ट्वेंटी परसेंट प्रोटीन पाई जाती है और नाइन्टी परसेंट और डाई लिनो लिनोलोल, ठीक, और या कॉर कोरिनोड्रोल, कोरिनोड्रो ड्रोल पाया जाता है, ठीक। तो और ये यूज में देखते हैं तो एरोमेटिक होते हैं। एरोमेटिक मतलब जिसमें एक खुशबू आती हो, ठीक, एक एरोमा, एरोमा कंपाउंड कौन होता है, जो जिस जो खुद जिसमें खुशबू आती हो। Carminative and स्टिमुलेंट, ये कार्मिनेटिव स्टिमुलेंट होता है। फ्लेवरिंग एजेंट के रूप में यूज करते हैं। सब में आप कार्मिनेटिव लिख सकते हैं क्योंकि ये ड्रग उसी की है, तो आप ऐसे कोरिलेट कर, करके पढ़ेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और आप पास आउट हो सकते हैं, ठीक। अब हम देखते हैं फेनल को। फेनल क्या है, फेनल को हम देखते हैं। फेनल, फेनल सौंफ आप, आप लोगों ने देखा होगा, तो ये सौंफ का जो है प्लांट नेम में सौंफ है और इसमें हम सेनानिम और किस नाम से इसको जान, जानते हैं, फेनल फ्रूट आप लिख सकते हैं या, या फिर लिख, लिख सकते हैं फेनोक्यूलम या सनोप्स वेलग्रा, ये आप लिख सकते हैं। और ये बायोलॉजिकल सोर्स में आप हम लिखेंगे कि dried raw fruit of the plant के, ये जो है ड्राइड यानी सूखे फ्रूट से जो है, फल से जो है हम प्राप्त करते हैं। और फेनिक्यूलम बोलते हैं, फैमिली इसकी भी वही सेम है। और इसमें केमिकल कॉन्स्टिट्यूट देखते हैं, three percent to seven percent volatile oils, twenty percent जो है protein and fix oil, active volatile oil, ketone, ketone भी पाई जाती है, फ्रेंच वन और एंटी होल इसमें जो है ये सारी चीज़ें केमिकल कॉन्स्टिट्यूट में आप लिख सकते हैं। एक ही लिखेंगे वोलाटाइल ऑयल्स और ये प्रोटीन तब भी, भी सही है। इसका यूज जो है रिस्पायरेटरी स्टिमुलेंट एक्स एक्सपोरिट रिस्पायरेटरी मतलब ये श्वसन तंत्र को स्टिमुलेट करता है, एज ए एक्सपोरिरेंट यूज करते हैं। जैसे बलगम को एक्सपोरिरेंट is preparation that क्या करता है, इनहिल ऑफ म्यूकस, यानी म्यूकस को ये बाहर निकालने में काम करता है। कार्मिनेटिव एंड फ्लावरिंग एजेंट, तो कार्मिनेटिव एंड फ्लावरिंग एजेंट आप लिख सकते हैं कि ये कार्मिनेटिव और फ्लावर यानी कि, अ, क्या कहते हैं फ्लावर के लिए हम इसको यूज करते हैं, फ्लोर स्वाद के लिए, ठीक। या फिर, अ, माउथ एंड डेंटल प्रिपरेशन इसके बनते हैं, डेंटल और माउथ के भी प्रिपरेशन इससे बनाए जाते हैं। अब ड्रग है एजोन। एजोन, एजोन को हम एज-, एजवाइन बोलते हैं, ठीक। तो फाइकोटिक्स एजवाइन ऐसा नाम आप लिख सकते हैं। और ये प्राप्त होता है फ्रूट ऑफ दी और फ्रूट ऑफ दी टेक्लोस्ट्रिन एमिलिन से ये प्राप्त होता है। फैमिली इसकी सेम है। और इसमें केमिकल कॉन्स्टिट्यूट में two four percent volatile oil, twenty one percent fat और seventeen percent protein, twenty five percent carbohydrate और ट्राइमोल पी साइनो और टारपिनो, टारपिनोन इसमें जो है प्रेजेंट होते हैं। इसका यूज क्या है, एंटी स्पास्मोडिक। स्पास्मोडिक मतलब जो पेट में जो है ऐठन होती है उसके लिए हम यूज करते हैं एज ए और स्टिमुलेंट एंड एज ए का एंड कार्बो कार्मिनेटिव, कार्मिनेटिव भी यूज करते हैं। फ्लोरिंग एजेंट आप लिख सकते हैं। और डिसइनफेक्ट सोप भी बनाया जाता है इसका, क्या एजवाइन का जो है डिसइनफेक्ट सोप, डिसइनफेक्ट आपने पढ़ा होगा। ऐसे प्रिपरेशन होते हैं जो कि हम नॉन लिविंग थिंग्स पर यूज करते हैं, ठीक। एसोफोडिया, एसोफोडिया, एसोफोडिया के बारे में आपने, जिसको हम हींग बोलते हैं, ठीक। और इसका जो है एसोफोडिटा गम और या हींग आप सिनोनिम यानी स-, समानार्थी नाम में लिख सकते हैं। It is a aloe gum resin obtain. इसका जो राल जो है जीवित प्रकंद जड़ों को काट कर increasing the living rhizome of root और फ्लोरा फोडिटा जड़ों को काट कर जो है ओलिव गम को जो है <clears throat> निकाला जाता है। और इसकी फैमिली जो है एम्बलो एम्बेली वही सेम है, एम्बेलीफेरेसी इसकी फैमिली है। इसमें केमिकल कॉन्स्टिट्यूंट में आप वोलाटाइल ऑयल और एसरनी नोटोनोल आप लिख सकते हैं। और इसका यूज क्या है, इंटेस्टाइन फ्लोटेंस, इंटेस्टाइन में जो फ्लोटेंस होती है यानी पे-, पेट जो इंटेस्टाइन फूल जाती है या पेट में जो है <clears throat> जो फूल जाता है उसके लिए हम यूज करते हैं, ठीक। अब दूसरा कार्डिमोम, कार्डिमोम आप सब लोगों ने, अ, कार्डिमोम के बारे में, अ, जानते होंगे। तो कार्डिमोम का कार्डिमोम फ्रूट आप लिख सकते हैं। ड्राइड रोप एंड सीड इसका जो है आप एलिट्रिया कार्डिमोम वर्मेनिकुला, ठीक। और इसकी फैमिली जो है जिंजिबेरेसी है, इसकी फैमिली दूसरी है जिंजिबेरेसी है, आप लिख लीजिएगा। और इसमें वोलाटाइल ऑयल और phenol and terpenyl acetate, starch, fix oil and protein जो है केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट होते हैं। कार्मिनेटिव और flavouring agent, food in spice यानी मसालों में, खाने के मसालों में, और ये जो है दोनों कार्मिनेटिव तो है ही है, उसको यूज करते हैं। जिंजर, जिंजर आप सब अदरक, इसका जो नाम है अदरक, और ये जिंजर, जिंजर इसका और सिनोनिम नाम है राइजोम जिंजेब्रेस भी लिख सकते हैं आप। और स्कायरोपिड ड्राइड राइजोम आप भी जिंजर ऑफिसिनेलेसी, इसकी भी फैमिली सेम है जिन-, जिंजीबरेसी यानी कार्डिमाम और जिंजर की फैमिली सेम है, इसलिए मैंने कोरिलेट करने के लिए दोनों को एक जगह ड्रग को लिख दिया है। अब केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट इसमें जो है जिंजीवेरिन और कुरकुमिनी जीनो, जीनोरिल, ठीक, ये लिख सकते हैं। यूज वही आप लिख सकते हैं, carminative as a flavouring agent, stimulant, ये सब आप लिख सकते हैं। और हमारी लास्ट ड्रग है ब्लैक पेपर। ब्लैक पेपर का सिनोनिम कुछ नहीं लिखना है, यानी काली मिर्च आप लोगों ने देखा होगा बहुत यूज हो रही है और यूज भी होती है, मसालों में यूज होती है, का-, काढ़े में यूज होती है, तो ये सब जो है आप जान समझ रहे हैं। Dried unripe fruit of Piper nigrum, इसकी जो फैमिली है पिपरेसी है, फैमिली मत भूलिएगा, इसकी फैमिली को पेपर से, अ, ब्लैक पेपर से आप कोरिलेट करेंगे तो पिपरेसी आप लिख सकते हैं, ठीक। और volatile oil 1 to 25% aroma due to volatile oil contain terpenoid alpha and beta pinene phellandrene and sesquiterpenes alkaloid भी इसमें प्रेजेंट होती है। और यूज जो है कार्मिनेटिव कॉन्डिमेंट यानी मसा वो क्या कहते हैं मसालों में, और क्रोनिक ब्रोंची यानी क्रोनिक ब्रोंची, अ, रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट में होती है, तो उसमें अगर क्रोनिक ब-, अ, ब्रोंची है तो उसमें भी यूज करते हैं, ठीक।
तो नेट, दूसरी ड्रग है हमारी नेटमॉग। नेटमॉग को हम जायफल भी बोलते हैं, ठीक, क्या जायफल। और इसका सिनोनिम देखते हैं मायरेस्टिका या फिर मायरेस्टिकिया <clears throat> सेमिनिया। और ये ड्राइड कर्नल ऑफ सीड, ये जो है सूखे फल से हमें प्राप्त होती है, ऑफ हायुटिन्स ड्राई फ्रॉम एरिलियस। और इसकी फैमिली जो है मायरेस्टिकी टीएसी है, ठीक, मायरेस्टिएसी है, ठीक। और इसमें chemical constituent fix oil called nutmeg, water, myristicin और क्यूगोनॉल एंड आइसोयूगोनॉल जो है प्रेजेंट होते हैं। तो और यूज में देखते हैं तो एज ए कार्मिनेटिव हम यूज करते हैं, डाइजेस्टिव के लिए यानी यूज करते हैं, flavoring agent use of diarrhoea यानी दस्त के लिए भी यूज करते हैं। और इसी में उसके बाद जो ड्रग नेक्स्ट ड्रग है ये है क्लोव, क्लोव लौंग जिसे हम बोलते हैं। तो लौंग का जो है कैरोफाइली या कैरियोफाइलम, इसका जो बायोलॉजिकल सोर्स है ड्राइड फ्लावर, बट इसका जो फ्लावर है क्या हम फूल को हम जो है यानी इसके जो है हम फूल को यूज करते हैं। और इसमें जो है यूग्लेनिया कार्योफाइलस और इसकी फैमिली सेम है। और इसमें जो है यू यूगोनॉल जो है सेवेंटी टू नाइनटीन परसेंट है और सायोफाइलिन गैल्टोनिक एसिड और रेजिन प्रेजेंट होती है, ठीक। और इसका जो है हम लौंग का जो है तेल लोग जो है डेंटल के दांत के दर्दों के लिए यानी डेंटल एनाल्जेसिक स्टिमुलेंट है, डेंटल के जो है स्टिमुलेंट में हम इसका यूज करते हैं और फ्लेवरिंग एजेंट में और कार्मिनेटिव में, यानी कार्मिनेटिव की तो ड्रग ही पढ़ रहे हैं उसको आप लिख सकते हैं, ठीक। अब आखिरी जो हमारी ड्रग है ये सेनिनोम यानी दालचीनी, दालचीनी का जो है कॉर्टेक्स एंड सेनी सेनामोनिनी मोनी, इसका बायोलॉजिकल सोर्स जो है cropped shoot shoot of the cinnamomum. इसका जो है क्या हम सूखी भीतरी छाल ऑफ the सेनिनोम सूट, ठीक है। और या बार्क इसमें जो है इनर, क्या कहते हैं इनर बार्क जो है, इनर बार्क लिखना चाहिए था, बार्क इनर पार्ट जो होता है बार्क का हम यूज करते हैं, ठीक। बार्क के इनर पार्ट जो है यूज करते हैं। और जाइलोनिकम ब्लोमी इसकी जो फैमिली है वो क्या है लिक लेरोसी लेरो लेरोएसी लेरोएसी इसकी फैमिली है। और इसमें वोलाटाइल ऑयल और सिनेनोमिक एल्डिहाइड और इग्लोन और टर्पनाइड टेनिन म्यूसिलेज ये जो है एज ए प्रेजेंट होते हैं। इसका यूज जो है हम फ्लेवरिंग एजेंट करते हैं, एज ए एस्टेरिजेंट एस्टेरिजेंट करते हैं। और ऑयल इसका जो है जर्मीसाइड यानी जर्म को जो है किल करने के लिए हम यूज करते हैं। ओके थैंक्स, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और इस तरीके से हमने जो है कार्मिनेटिव एजेंट को पूरी तरह से जो 11 ड्रग थी कंप्लीट कर लिया है, और हम नेक्स्ट फिर पढ़ते हैं। Okay thanks.